नमस्कार सभी को, भारत के भूगोल से संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। आइए शुरू करते हैं। तो पहला है, भारतीय उपमहाद्वीप का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। और आपको बता दें कि भारत के पास विश्व की कुल भूमि का 2.4 परसेंट ही हिस्सा है और क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। और भारत से बड़े सात देश रूस, कनाडा, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, ब्राज़ील और ऑस्ट्रेलिया हैं। आप चाहें तो इनके नाम नोट डाउन कर सकते हैं। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का तीसरा सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और कनाडा के बाद सबसे बड़ा देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का उत्तर से दक्षिण तक का विस्तार कितना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत का उत्तर से दक्षिण तक का विस्तार अथवा भारत की उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई 3214 किलोमीटर है। आप इसको 3214 करके याद रख सकते हैं। और पूर्व से पश्चिम तक की कुल लंबाई 2933 किलोमीटर है। और आपके लिए यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि भारत का उत्तर से दक्षिण तक के विस्तार में और पूर्व से पश्चिम तक के विस्तार में कितना अंतर है। और आप इसका आंसर तब दे सकते हैं तब आपको उत्तर से दक्षिण तक और पूर्व से पश्चिम तक भारत की लंबाई पता होगी। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, नोट डाउन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई 15,200 किलोमीटर है। और भारत की सबसे ज़्यादा स्थलीय सीमा की लंबाई बांग्लादेश के साथ लगती है, जो कि चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की स्थलीय सीमा है। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया है कि भारत की स्थलीय सीमा सबसे ज़्यादा किस देश के साथ लगती है? तो ये बांग्लादेश के साथ लगती है और सबसे कम अफगानिस्तान के साथ लगती है। तो आप नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वीपों सहित भारतीय तटरेखा की कुल लंबाई कितनी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, द्वीपों सहित भारतीय तटरेखा की कुल लंबाई 7516.6 किलोमीटर है। और आपको बता दें कि इसमें भारतीय मुख्य भूमि का विस्तार 6300 किलोमीटर है तथा द्वीपीय क्षेत्र 1216.6 किलोमीटर है। आप इसका सारांश देख लीजिए कि भारत की कुल स्थलीय सीमा 15,200 किलोमीटर है, जिसमें से 7500.6 किलोमीटर तटीय रेखा है। और इस तटीय रेखा में से भी भारत की मुख्य भूमि की तटीय रेखा तिरसठ सौ किलोमीटर है और द्वीपों का क्षेत्र यानी कि द्वीपों की तटीय रेखा 1216.6 किलोमीटर है। आप चाहें तो इनको नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट है, भारत में सबसे लंबी तटीय रेखा वाला राज्य कौन सा है? आंसर दीजिए, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, गुजरात भारत में सबसे लंबी तटीय रेखा रखने वाला राज्य है और गुजरात की तटीय रेखा 1214.7 किलोमीटर की है। नेक्स्ट है, भारत के कुल कितने राज्य समुद्र के किनारे स्थित हैं? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत के कुल नौ राज्य समुद्री तटीय रेखा से लगते हैं, जिनमें गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है, भारत की प्रादेशिक जल सीमा समुद्र तट से कितने समुद्री मील दूरी तक है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, बारह नॉटिकल मील दूरी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करती है अथवा किस भारतीय राज्य की सीमा सबसे ज़्यादा राज्यों से लगती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश की। और आपके लिए क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है, जिनको आंसर पता है वो बता सकते हैं। नेक्स्ट है, कोरोमंडल समुद्री तट किस राज्य में अवस्थित है? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, कोरोमंडल तट तमिलनाडु राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पश्चिमी तटीय उत्तरी भारत के मैदान को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, कोंकण तट। नेक्स्ट है, भारतीय भूमि का सर्वाधिक उत्तरी भाग कौन सा है? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, भारतीय भूमि का सबसे उत्तरी भाग इंदिरा कॉल है, जो कि जम्मू कश्मीर में है। और भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे दक्षिणी पॉइंट तमिलनाडु में स्थित कन्याकुमारी है, लेकिन भारत का सबसे दक्षिणी पॉइंट इंदिरा पॉइंट है, जो कि दक्षिणी अंडमान में स्थित है। आप इन दोनों के डिफरेंस को अच्छे से समझ लीजिए। अगर भारत का सबसे दक्षिणी पॉइंट पूछता है तो आपका इंदिरा पॉइंट हो जाएगा, लेकिन अगर भारतीय उपमहाद्वीप की मुख्य भूमि का पॉइंट पूछता है तो वो कन्याकुमारी हो जाएगा। तो ये आपके भारत के क्षेत्रफल और उसकी तटीय सीमाओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न थे। और इससे पिछली वीडियो में हमने आपको भारत की विश्व में स्थिति वाले सारे क्वेश्चन प्रोवाइड करा दिए हैं। और नेक्स्ट वीडियो में भारत के द्वीप और तटीय रेखाओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। ये सारे प्रश्न आपके एग्जाम और नॉलेज दोनों के लिए ही महत्वपूर्ण हैं। आप इनको अच्छे से।